Hello friends, welcome to my channel Ninni Tutorials. दोस्तों, आज हम आप और हम मिलकर भरवा karela ki sabzi बनाने वाले हैं। चलिए, ये आधा किलो करेले ले लिए हमने, इसको धो लिया है और अब ये छील लेंगे हम इसको, ताकि इसमें अच्छे से नमक जब लगाएंगे तो नमक लग जाना चाहिए। ये देखिए, और जो छीलने का मटेरियल है उसको भी रख लिया हमने। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से सारे करेलों को हम छील लेंगे। अब बीज से एक, ये देखिए कट करा हमने, जिसमें बीज होंगे वो बीज निकाल देंगे हम, जिस करेले में बीज नहीं है उसे रख लेंगे। इसमें बीज है देखिए, इसको हम निकाल दिए हैं और इस तरीके से करके रख लेंगे। इसी तरीके से पूरे करेलों को हम नीचे साइड का नहीं वो करेंगे, ये बीज निकाल निकाल करके क्लियर करके रख लेंगे इसी तरीके से पूरा। उसके बाद हम नमक लगाएंगे। ये देखिए, पहले पूरा छील लिया, फिर उसको हमने इस तरीके से बीज से ये देखिए हमने क्लियर कर लिया। और अब हम ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम मसाला तैयार, नमक लगा देंगे इसमें अच्छे से। और बाहर से छीला हुआ है इसलिए बाहर से भी नमक उसमें जाएगा और अंदर भी डाल देंगे एक एक चुटकी। अब हम ये देखिए, ये हमने अदरक, लहसुन और प्याज का है अपना, और उसके साथ साथ टमाटर है। ये हमने पानी कढ़ाई में रखा, उसके ऊपर छन्नी रख दी। छन्नी के ऊपर हम ये करेले जो नमक लगे हुए थे हमारे, उसको रख दिया है हमने। अब हम इसको भाप से स्टीम कर लेंगे और ढक के रख देंगे। और स्टीम जब तक हम एक साइड में ऑयल डालकर मसाला भूंजेंगे भरने के लिए, भरावन। ये हमने ऑयल डाल दिया है। अब हमने प्याज का पेस्ट है ये हमारे, इसको, ये अदरक है हमारा, ये लहसुन का पेस्ट है, इन सबको हम अच्छा सा हल्का सा ब्राउन कर लेंगे। ये देखिए हमने, ये देखिए अच्छे से इसका पानी भी सूख गया, हल्का हल्का भुंज गया है। अब हल्दी पाउडर डालेंगे, ये हमने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है इसमें। ये फ्रेंड नमक मसाले के बराबर, करेले के बराबर नमक पहले से डगा, डला है। ये धनिया पाउडर डाल दिया हमने, और ये हमारा जीरा पाउडर है। तो फ्रेंड्स ये हमने थोड़ा सा अमचूर डाल दिया है। थोड़ा सा इसको चलाएंगे हम, मिक्स कर देंगे। ये देखिए ये जब तक हम इसको धीमी आंच में कर लिया मसाले को, तब तक हम करेला देख लेंगे। करेले हमारे तैयार हो गए हैं, इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे और मसाला भी हमारा लगभग तैयार हो गया है। अब टमाटर की प्यूरी डाल दी हमने, जो टमाटर पीस के रखा था। ये देखिए, अब हम टमाटर की प्यूरी को भी सुखाएँगे जब तक, और तब तक हम इनको फिर से धो लेंगे। करेला को धोकर इसका पानी अच्छे से निचोड़ देंगे। इस तरीके से ड्राई करके हम वो जो मसाला हमने ये भूंज रहे हैं, इस मसाले को, ये देखिए हमारा मसाला भुंज गया है, टमाटर ने भी पूरा सूखा लिया हमने टमाटर का पानी भी। ये अब हम इनमें भर के थोड़ा धागा लपेट देंगे ताकि मसाला बाहर ना निकले। इसी तरीके से सारे करेले हम भर देंगे। और अब हम देखिए हमारे सारे करेले भर गए। अब हम थोड़ा सा तेल डालेंगे उसी कढ़ाई में, जिस कढ़ाई में हमने मसाला भूंजा। देखिए फ्रेंड्स, ये हींग डाली हमने थोड़ी सी, ये हल्दी डाल दी, ये देखिए ये थोड़ा नमक डाल दिया ऊपर से हल्का सा, ताकि ये देखिए अब इन करेलों को इस पर रख के हम फ्राई कर देंगे। हल्का हल्का रोस्टेड होता जाएगा। नॉन स्टिकी कढ़ाई है ये हमारी, इसमें रोस्ट कर लेंगे इसको। देखिए, और गुलाबी होने तक इसको पकाएंगे। बहुत ही स्वादिष्ट डिश हमारी तैयार, बहुत ही अच्छी। और इस तरीके से बनाने से बिल्कुल कड़वे नहीं लगते हैं करेले, क्योंकि हमने स्टीम दे दी है। फ्रेंड्स, बहुत अच्छे लगते हैं। देखिए कलर बदल गया, बहुत ही टेस्टी लग रहा है। ऐसा लग रहा है अभी पराठा के साथ इसे खाया जाए, बहुत ही टेस्टी। हाँ दोस्तों, अगर मेरा ये डिश आपको पसंद आई तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। मैं बहुत अच्छी अच्छी रेसिपीज़ लेकर आपके पास आती रहूँगी। दोस्तों, फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।